नॉर्थ ईस्ट में सेवन सिस्टर्स जो कहा जाता है, उसका एक बड़ा इलाका कवर कर लिया आप लोगों ने। वहाँ पे रिस्पॉन्स भी जो है मिल रहा है, यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स भी बाहर निकल कर आए, नहीं मिलने दिया गया था उनसे। जैसे मंदिर वाला इंसिडेंट हुआ तब भी राहुल गांधी बाहर सड़क पर बैठे, मेघालय गए, अरुणाचल गए और मणिपुर गए। तो इन जगहों पर आप लोगों को लगता है कि ऑल दो आप लोग कहते हैं कि ये चुनावी यात्रा नहीं है, लेकिन एक जनता के मुद्दे आप उठा रहे हैं, पांच न्याय की बात कर रहे हैं, तो क्या कांग्रेस पार्टी को भी राजनीतिक तौर पर चुनावों में इस बात का न्याय मिलेगा? क्योंकि नॉर्थ ईस्ट एक ऐसा स्टेट, ऐसा रीजन रहा है जहां पे हमेशा कांग्रेस पार्टी के नंबर रहे।
आप बताइए, इम्फाल मणिपुर में जो हालात पैदा हुए, वहाँ पे भी डबल इंजन सरकार है ना। वहाँ पर बलात्कार हुआ, हत्याएं हुई, हिंसा हुई और पूरा क्षेत्र, जो पूरा राज्य है, वहाँ के लोग भयभीत हैं। उनको संभालने की, उनको, उनके घावों पर मलहम लगाने की जिम्मेदारी किसकी है? वहाँ की सरकार की है। लेकिन वहाँ पर उनकी बातों को सुनना, उनकी आवाज़ को बुलंद करना, उनका दुख बांटना, उनको सांत्वना देना, ये काम राहुल गांधी जी कर रहे हैं। और इसलिए यात्रा की शुरुआत हमने मणिपुर से की और इम्फाल से करी थी। मैं ऐसा मानता हूं कि जो पांच अलग-अलग न्यायों की बात राहुल जी ने करी है, युवा हैं, किसान हैं, महिला है, वो सब ऐसे लोग हैं जो अपने आप को आज कहीं ना कहीं अपेक्षित महसूस करते हैं। इस शासन में 10 साल में अगर कुछ किया है तो प्रोपेगेंडा किया है, एजेंसीज का दुरुपयोग किया है, विपक्ष की आवाज़ को दबाने का काम किया है, लेकिन न्याय नहीं मिल पाया है किसानों को, नौजवानों को, महिलाओं को, दलित को, आदिवासी, वो लोग जो मेन स्ट्रीम में नहीं हैं उनको इकट्ठा कर कर उनकी आवाज़ को रेखांकित करने का काम राहुल गांधी जी कर रहे हैं। और जैसा कि आप जानते हैं, हमारा इंडिया अलायंस जो है, हमारे इंडिया अलायंस के पार्टनर्स का जो वोट शेयर है वो 60% से ज़्यादा है। और इसीलिए भाजपा आज घबराई हुई है, क्योंकि अगर आप सब मिलकर चुनाव लड़ते हैं तो उनको बहुत बड़ी चुनौती का सामना करना पड़ेगा। और राहुल जी अगर यात्रा निकालते हैं तो उससे निश्चित रूप से कांग्रेस पार्टी को मजबूती मिलती है। कांग्रेस मजबूत होती है तो इंडिया अलायंस मजबूत होती है, और एक मजबूत इंडिया अलायंस बीजेपी के गले उतर नहीं रही। इसीलिए वहां के मुख्यमंत्री ने उनको टारगेट किया है और बार-बार किया है। एक बार अगर होता तो मैं समझ सकता था कि किसी अधिकारी या प्रशासन के किसी अफसर ने कर दिया, लेकिन ये तो पूरा पुलिस, सारा एडमिनिस्ट्रेशन, पूरी सरकार सड़कों पे आ रही है। आप यात्रा को रोक रहे हैं। इस लोकतंत्र में अगर हम लोग अपनी यात्रा नहीं निकाल पाएंगे, हम धरना नहीं दे पाएंगे, रैलियां नहीं कर पाएंगे, लोगों की आवाज़ सुनकर अपनी बात नहीं रख पाएंगे, तो फिर कहाँ का लोकतंत्र हम चला रहे हैं? और ये जो है ना, ये डराने की, दबाव की जो राजनीति है, ये बहुत महंगी पड़ेगी असम में और भाजपा को। इम्फाल मणिपुर में जो हालात पैदा हुए, वहाँ पे भी डबल इंजन सरकार है ना। वहाँ पर बलात्कार हुआ, हत्याएं हुई, हिंसा हुई और पूरा क्षेत्र, जो पूरा राज्य है, वहाँ के लोग भयभीत हैं। उनको संभालने की, उनको, उनके घावों पर मलहम लगाने की जिम्मेदारी किसकी है? वहाँ की सरकार की है। लेकिन वहाँ पर उनकी बातों को सुनना, उनकी आवाज़ को बुलंद करना, उनका दुख बांटना, उनको सांत्वना देना, ये काम राहुल गांधी जी कर रहे हैं। और इसलिए यात्रा की शुरुआत हमने मणिपुर से की और इम्फाल से करी थी।